गुलिए दादा गुरदेव कि पुज्य गुरदेव प्रज्य पुरुर्स आचार्य भगवन जिन कांति सागर श्रुषाज Maharaj साफ के शिरी रतना, ऑवन्तिका तिर्थ उत्तर खत्ब हुआर त्चाधि पति परम पुज्य आचार्य परवर जिन मनिप्रब सुरिषरी ऋदिम परम पुज्य आचार्य प्रवर्श्री जीन प्योस सागर सुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्षुर्ष त verloren चश्री चेक स्वाहस में सेस्वाकस सवाथि मंदल में कूटीश कूटीश वंदन करते हैं युगादी देव लाइनाद पर मामात्मा के चनयों में वंदना गुदीर जिनसे युगंसतंगूर्ण में वंदन खर्तर गच्छादी पती स्वर्गी आचार भगवन शुजिन आनंद उदे मोदे केलाश्टागर सुष्वर जी महारत सहब के चर्णों में वंदन जस्ट डायल फोर इच एंड एवरी कोश्चन फास्टर देन गूगल ऐसे परंपुज खर्तर गच्छादी पती आचार भगवन के चर्णों में शुजित वंदन नमन मधूरता और मृदूता के ओवर्फ्लोइंग टैंग सैयम साधना में फर्स्ट रेंग ऐसे मम जीवन सत्पत प्रदर्शक परंपुज गुर्देव आचार भगवन के चर्णों में शुजित वंदन नमन पापी को पावन करने वाले परंपत के परंसाधक समस्त मुनिमंदल के चर्णों में साधर वंदन अनुवंदन शंदन बालाजी की पाठ परंपरा को शुब रहे समस्त साधवीजी भगवन्त उपस्तित धर्म प्रेमियो इसी जैपुर नगर की घटना है वैशाक और जेट महा की याने की में और जून की भीशन गर्मी और जैपुर की गर्मी जैपुर वाले बहुत अच्छे से जानते तो में और जून की गर्मी और उसमें भी समय कौन सा दोफ़हर के बारा बज़ए का समय ऐसी भीशन गर्मी में चिल चिलाती धूप में तपती धूप में भाई मुन्ना लाल जी अपने घर से निकले हैं और गरम कोट पहन करके निकले हैं गरम कोट पहन करके बिलुकुल बीच सडक में चल रहे हैं जहां सुरी की किरने सिधा तप रही है चलते चलते आगे बढ़े हैं और उन्हें रस्ते पे एक दुकान दिखाई दी कौन सी दुकान दिखाई दी पता ही के जैपुर वालों को शायद मैं नाम बताऊं तो आप लोग पहचान जाएं रावत मिस्चान भंडार सुनाएं आप लोगों ने ना क्या फेमस है रावत का कचोड़ी तो बस उस मुन्ना लाल भाई को भी रावत मिस्चान भंडार की गरम गरम तीखी कचोड़िया देखके क्या आगया मू में पानी आगया अब वो तो देखो स्टेशन रोड से गुजर रहे थे इसलिए क्या दिख गया रावत दिख गया राजा पार्क से गुजर रहे होते तो शयद शंकर समोसा याद आ जाता तो घटना कहां की है जैपर की है इसलिए सारी दुकाने भी कहां की है जैपर की है या मैं यू कहूं कि चांद पोल से गुजर रहे होते तो क्या याद आ जाता किसके टिकडे टिकड किसके महावीर के टिकड तो बस मुन्ना लाल भाई इधर गुजरे हैं और गरम गरम कचोडियां देखके मुँ में पानी आ गया है तीखी और गरम कचोडी है रहा नहीं जा रहा है और कचोडी खाने लग गए एक कचोडी खाए दूसरी कचोडी खाए लेकिन जैसे ही तीसरी कचोडी अपने मुँ में डालते हैं और क्या होता है एकदम अंदर से बेचैनी और जलन चालू हो जाती है कि अरे क्या करूं क्या ना करूं उनको कुछ भी समझ में नहीं आता है और सोचो वास्ताओं में उस स मैं अगर कोई समझदार व्यक्ति मुन्ना लाल भाई के पास बैठा होगा तो उन्हें क्या सलहा देगा आप लोग होते तो क्या सलहा देते भाई सबसे पहले तो ये जो इतनी गर्मी में गरम कोट पहने हो उसको क्या कर दो उतार दो दूसरा तुम ये तीखी और गरम गरम जो कचोड़िया इस गर्मी में खा रहे हो वो खाना छोड़ दो बंद कर दो अरे वो नहीं तो कम सिकम इदर दूप में जो खड़े हो के रोड में तुम कचोड़ियां खा रहे हो दूप को छोड़ कर कहां आ जाओ च्छाव में आजाओ उसके बाद भी अगर मुँसे तीखापन कम नहीं हो रहा है तो ठंडा ठंडा मीठा पानी पीलो समझदार व्यक्ति तो यही सलहा देता पक्की बाद हम चिंतन करें कि यह जो रिशब देव परमात्मा की अंजन शला का प्रतिस्चा मौत्सव हमको निहारने का अवसर मिला है यह जो पंच कल्यानक स्चेज के माध्यम से हम देख रहे हैं यह हमें क्या संदेश दे रहे हैं देखो मुन्ना लाल भाई को सीख देने में तो अपन कितने उस्ताद निकले कि हमको पता था उनको क्या सीख देना है लेकिन वास्ताओं में ये परमात्मा की अंजनशला का प्रतिस्चा महत्सव यह पंच कल्यानक महत्सव हमें भी क्या सीख दे रहा है कि इस अनन्त काल की संसार यात्रा में हम जो कशायों का कोट पहन करके रखे हैं इस अंजनशला का हम उस कशायों का कोट क्या कर दें उतार दें यह जो पाप प्रवृत्तियों की गरम गरम तीखी कचोड़िया पकोड़िया हम अनंद काल से खाते आ रहे हैं उस पाप प्रवृत्ती की कचोड़िया खाना हम छोड़ दें लेकिन रावत को देखते ही फिर कचोड़ी याद आ तो वैसे ही संसार को देखके फिर हमको पाप प्रवृत्ति याद आ जाती है लेकिन हम देखेंगे कि रिशब देव परमात्मा देखो कल तो अपने परमात्मा का जन्म महुत्सव देखा आगे दिक्षा महुत्सव देखेंगे कि परमात्मा ने कैसे संसार की पाप प्रवृत की तीखी कचोडियों को छोड़ कर सयम मार्ग में आगे बढ़ गए और उसके बाद हम देखते हैं कि मुन्ना लाल भाई तो कहां खड़े हैं धूप में खड़े हैं हम उन्हें सलहा दे रहें कि अरे भईया आप कहां आजाओ चाव में आजाओ या पंच कल्यानक परमात्मा क अंजन्शला का प्रतिस्था भी हमें यही संदेश दे रही है कि क्यूँ संसार की धूप में खड़े हो जिन शाषन की धर्म की छाव में आजाओ कि क्यूँ तुम बार-बार क्या कर रहे हो पापो का पानी पी करके अपने आपको और क्या कर रहे हो बेचेन कर रहे हो तुम जिनवानी का ठंडा और मिठा पानी पियो जिससे तुम्हारी आत्मा क्या हो जाएगी शान्त हो जाएगी लेकिन ऐसा करने के लिए कितने लोग ततपर है कितने लोग ततपर है अभी हम मंदिर दर्शन करने भी आते हैं अगर मैं पूछू यहां जितने लोग बैटे हैं ऐसे कितने व्यक्ति हैं जिनोंने अभी जो नया रिशब जिन प्रसाद बना है वहाँ पर फोटो नहीं खिचाए सारे लोगों ने फोटो खिचा ली होगे हम इस कारिक्रम में आ भी रहे हैं लेकिन हमारा ध्यान तो कहा है मंदिर तो भव्य बना ही है लेकिन रिशब देव परमात्मा की मूरत प्रतिमा भी कितनी सुन्दर है किसको ऐसा भाव आया प्रतिमा देख के कि हे प्रभू तुझे देखू तो मेरी आखे DSLR बन जाए कि हे प्रभू हे रिशब देव परमात्मा तुझे देखू तुमें देखू तो मेरी आखे DSLR बन जाए बस तुमें ही देखता रहू और बाकी सब बलर हो जाए कि बस तुम्हें ही देखता रहूं और बाकी सब बलर हो जाए लगा संसार बलर हुआ नहीं आज सकतो हम जो फोटो की चाते रहे वही बलर हुआ लेकिन हमारी आखे कभी DSLR बन ही नहीं पाई परमात्मा को देखते हुए हम कभी संसार को बलर कर ही नहीं पाई लेकिन वास्ताओं में इस प्रतिस्चा महत्साओं में हमें क्या करना है बस यही करना है कि परमात्मा मेरी आखे DSLR बन जाए और बाकी ये जो संसार है वो क्या हो जाए बलर हो जाए करेंगे क्या ऐसा हम आएं लोगों से मिलते रहे अरे कीटी के बाद तो तुम आज मिली अरे उस दिन अपन मार्केट में मिले ते फिर तो आज मिले एक दुसरे से मिलने में समय बिता दिये इसलिए किसी ने क्या कहा कि औरों से मिलने में दुनिया व्यस्त है औरों से मिलने में दुनिया व्यस्त है रिशब देव परमात्मा की जिन प्रसाद में आकर भी हम स्वयम से मिल नहीं पाए क्यारन क्यारा आज जो भी परमात्म भक्त जो भी दर्शनार थी इस मंदिर को इस जिनाले को देखते हैं वो क्या कहते हैं कि मंदिर कैसा बना है कैसा बना है मैं आप लोगों से पुछू, जैपूर वासियों से पुछू, भारत वर्ष उसे पधारे भक्तों से पुछू कि मंदिर कैसा बना है, भव्य बना है, मंदिर भव्य बना है, मंदिर भव्याती भव्य बना है, लेकिन इस मंदिर में प्रवेश करने वाले, इस मंदिर में आने वाले हम भव्य बने क्या हम भव्य बने मंदिर तो भव्य बन गया मंदिर तो भव्य बना लिये लेकिन इस मंदिर में आने वाले हम कितने भव्य बने तो ग्यानी भगवंत फर्माते हैं कि भव्य बनने के लिए क्या करना तो इसी जैपुर नगर की घटना है कि एक व्यापा हीरे जहवरात के लिए जहरात के काम के लिए और व्यपारी अपने पुत्र को ले के जाता है कि बेटा आज मैं तुम्हें क्या सिखाऊंगा हीरे को कैसे परखना ये तुझे सिखाऊंगा ताकि तु आगे व्यपार बहुत अच्छे से संचालित कर सके और जैसे ही एक दुका पिता जी यह देखो यह डायमंड का सेट बहुत सुन्दर लग रहा है बहुत प्यारा लग रहा है तब उसे पिता जी बताते हैं कि बेटा देख कभी भी हीरे की परख इस तरीके से नहीं होती हीरे की परख करने के लिए तीन चीज़ देखना सबसे पहले देखना उसमें पवित्रता कैसी है तो वास्ताओं में वो हीरे तो हमने अनेक देखे लेकिन इस काल के प्रथम तिर्थंकर रिशब देव परमात्मा भी एक अनमोल हीरे जिनके जीवन में पारदर्शिता गंभिड़ता और पवित्रता का संगम था कल हमने परमात्मा का जन्म कल्यानक मनाया लेकिन आज जिन शाष्यन के एक ऐसे ही हीरे परमपुज आचार भगवन श्री जिन प्यूश सागर सुरुश्वर जी महारत सहब का क्या है जन्म दिवस है कल हमने परमात्मा का जन्म कल्यानक मनाया और आज एक प्रसंग जन्म महोचसों का हम आचार भगवन्त की जीवन को भी देखें तो वो जिन शाशन की एक ऐसे ही रे कि जिनके जीवन में क्लेरिटी है पारदर्शिता है याने कि बाहर जैसे हैं वैसे ही बाहर भी हैं पढ़दे के पीछे अलग नहीं पढ़दे के बाहर अलग नहीं जिनके जीवन में पारदर्शिता है जो जैसा है वैसा देखते हैं जो जैसा है वैसा जीते हैं और जो जैसा है वैसा बताते हैं जिनके जीवन में डेंसिटी है अर्थाद गंभीरता है जो बोलते तो कम है लेकिन अपने मौन से ही बहुत बड़े-बड़े सदुपदेश दे जाते ह देखिए किसी ने क्या कहा भी है कि बोलना अगर चांदी है तो चुप रहना सोना है तो वास्ताव में मौन की साधना भी कोई सहज साधना नहीं है जो अल्प भाशी है लेकिन जिनका व्यक्तित्वई सब कुछ बोल देता है जिनके जीवन में पवित्रता है देखिए इसे व्यक्ति को प्रसिद्धी प्रतिश्चा मिल सकती है लेकिन अगर जीवन में शांती सम्रिद्धी आत्मिक सम्रिद्धी और समाधी और अंत में सिद्धी चाहिए तो उसके लिए तो जीवन में क्या होना जरूरी है पवित्रता पुन्य तो आपको प्रसिद्धी और प प्रसंग बना है रिशब जिन प्रसाद की प्रतिश्चा प्रभु का पंच कल्यानक कोई भी प्रसंग बनता है तो उसके पीछे निश्चित तोर पर क्या होता है कोई ना कोई प्रेणना होती है क्योंकि बिना प्रेणना के कोई प्रसंग नहीं होता और अगर बिना प्रेणन पुज्या मनी प्रभाश भी अर जन्म भूमी होने के साथ साथ क्या है की अब जिम जिनाले को देखते हैं तो KITना विशाल जिनाले लेकिन ये विशाल जिनाले यहीं बन पाया क्या इस विशाल जिनाले के निर्माड में लगा विशाल पुर्शार्थ मनि प्रभाशी जी मारत सहब का और देखे ये जिनाले का कारे पूरा हुआ तो निश्रित मानना प्रभू कृपा और गुरू कृपा इन दो कृपाओं के बिना कोई भी कारे पुर्ण हो सकता नहीं है तो वास्तों में जिन पर गुरुवरिया श्री की कृपा सतत बरस रही है निश्रित तोर पर विचक्षन श्रीजी मारत साब का अविरल आशिरवाज जिने प्राप्त हो रहा है सादवी रतना मनी प्रभाश्वी जी मारत साब उन्हें भी हार्दिक शुपकामना है कि जिनकी प्रेणा से ऐसा उतंग विशाल शिखर का जिनाला यहां निर्मान हुआ है और भारत भर के शावकों का भारत वर्ग के भक्तों का श्री जैन श्यतांबर खरतर गच संग जैपूर जब इतने सारे सादू-सादवी भगवनतों को आज एक मंच पे देख रहे हैं तो आयोजक किसके आयोजकत्व में ये कारिक्रम हो रहा है और आकसी हम 20 वर्ष पहले जाएं तो माल पूरा तिर्थ की प्रतिस्चा उसके भी आयोजन करता कौन वो भी एक एतिहासिक प्रतिस्चा और यह भी एक एतिहासिक प्रतिस्चा दोनों आचायर भगवनतों का साथ में रहना 20 वर्ष पुर्व जो माल पूरा में हुआ था उसके बाद दोनों आचायर भगवनत आज पुना एक साथ 20 वर्षों के बाद वापस कहां और वापस आयोजग करता कौन वापस आयोजग करता कौन श्री जैन श्यतांबर खर्तरगत संग जैपुर तो वास्ताओं में शाशन प्रभावना के कारियों में जो फिट हैं देव गुरु धर्म की आग्या करते एड्मिट हैं देव गुरु धर्म की आग्या करते एड्मिट हैं संग पर आई विपदाओं को करते बिट हैं जिनकी अनुमोधना करना आज लेजिट है क्योंकि श्री जैन श्यतांबर खर्तरगत संग जैपुर भारत वर्ष में हिट है हिट है हिट है अगर वास्तों में जैपुर वालों को लगता है कि जैन श्यतांबर खर्तरगत संग हिट है तो आप सभी एक बार कहेंगे कि जैन श्यतांबर खर्तरगत संग जैपुर भारत वर्ष में हिट है तो जैन श्यतांबर खर्तरगत संग जिनका विशेश विशेश इस कारे को इस प्रेडना को पुर्णा होती तक ले जाने में जिनका विशेश विशेश योग दान रहा उसमें भी श्री प्रकाश चंजी साब लोड़ा, श्री विमल चंजी साब सुराना, इसके साथ ही जो जैपुर संग को एक अनुपम लाब मिला, जिनके रिदय में रोम रोम में प्रग शुरद्धा का भी 11 तारिक को यहां क्या है दिक्षा महोच्जव है और इसके साथ साथ ही देखिए प्रतिस्चा भी है प्रवरज्या भी है और साथ में पद प्रदान महोच्जव भी है परमपुज अध्यात्मयोगी महिंद्र सागर्जी मारश साभ युवा मनिशी तो सकल श्री संग को जैपुर संग को धेर सारी हार्दिक शुबकामनाए मुमुक्षु श्रद्धा जी को भी शुबकामनाए की वे जिस शौरिक के साथ प्रभु के पतपर आगे बढ़ रही है उनका मार्ग निशकंटक बने निशकलंक बने एवं बस जिस दिन 11 तारिक को रिशब देव परमात्मा कहां गादी नासीन होंगे रिशब जीन प्रासाद में परमात्मा विराजेंगे और इसके साथ साथ हमारे भी रिदय में दादा आदीनाथ की प्रतिस्चा हो जाए दादा आदीनाथ हमारे रिदय में विराज मान हो जाए यही शुबकामना यही म अंगल भावना जिन आग्या वृत कुछ भी कहा हो तो मन वचन काया से निच्छा मिद्गा अभी मुनि शाश्वत वृत्न सागर जी ने जैपूर संग के पुन्योधय की परमात्मा की मंदिर की परमात्मा की प्रतिष्ठा के इस अपूर्व आयोजन के संदर्ब में और अभी मुझे तो अभी मालूम पढ़ा कि आज पी उसागर जी का जनम दिन भी है तो हम सभी पूरे समुदाएं की और से सादू सादवी स्रावक्स राविकाएं इन सभी की और से हम हार्दिक बढ़ाई देते हैं और सुबह मालूम होता तो थोड़ा मिश्टान हम अपने हातों से ज़्यादे ही खिलाते एक तो खिलाई था लेकिन कोई बात नहीं आज का दिन बाकी है हाँ अभी पूरा दिन बाकी है दोपहर भी शाम भी जैपुर में निश्चित रूप से अपने आप में एक अनुठा उत्सव महत्सव चाया हुआ है वातावरण में चारों और किसी का भी चहरा देखो प्रफुलता से आज खिला खिला है दो दिन से हम जो परमात्मा की बक्ति के पलों में हम अपने रिदे को सुवासित कर रहे हैं अनमूल अनुठा वसर है